हेलो जॉब सिकर कैसे हैं आप लोग तो जैसा कि मैंने पहले आपको बोला था कि हम लोग GATE 2020 के स्कोर के बेस में वेरियस IATs and IACs में अप्लाई करेंगे उसके रियाडिंग मैं वीडियो बना रहा हूँ अब तो हम लोग क्या करेंगे कि एक अलग से पूरा प्लेलिस बनाऊँगा मैं इस पे जिसमें तीन से चार IATs हर वीडियो में कवर करूँगा जिससे कि हमारी पूरी IATs कवर हो जाएंगी और उसमें आपको cut-offs, last date, कितनी fees है कितने department, हर department wise and हर department की cut-off दी तो आप लोग बिलकुल ध्यान से देखिए इसको अगर अगर अभी आप लोग नए है इस चैनल पर तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला है हम लोग का IASC Bangalore IASC Bangalore के अंदर हम लोग का जो Climate Science Department है सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि इसकी last date है 6th of April 6th of April इसकी last date है and 800 rupees form fees रहेगी इसकी आपकी 800 rupees form fees रहेगी जो जिसमें आप सिर्फ 5 departments में ही apply कर सकते हैं तो form भरते ध्यान रखिएगा 5 department में ही apply कर सकते हैं तो पहला है Climate Science इसके अंदर आप देखें तो generally 700 से 900 के बीच में cutoff है इसमें various branches eligible हैं aerospace, electrical, CS, industrial, mechanical, production various branches हैं roughly cutoff जो इसका रहेगा वो रहेगा 700 से 900 के बीच में तो पूरे आप लोगों को ध्यान रखना है कि ये general के cutoffs है में जो आपको बता रहा हूँ ध्यान रखना है कि आप लोग बड़े, मतलब precisely choose करें कि आपको किस IIT में apply करना ये नहीं कि आप ठीक है आपका score अगर कम है 500 भी और आप apply कर रहे हैं और उमीद में बैठें के हो जाएगा ऐसा बिल्कुल मत सोचेगा क्योंकि ये prestigious institutes है जो cutoffs हैं उन्हीं के base पे ही मान कर चलिए उसी को इक reference मानी है आप लोग उसी के base पे आप लोग form apply करें क्योंकि 800 rupees is not a small amount ठीक है तो चलिए आगे देखते हैं electronic systems के अंदर gate के अंदर 700 ये चार departments हैं 700 से 800 के बीच में cutoff है इसका 750 से 800 के बीच में product design इसमें gate के basis पे seed एक अलग exam में इसको नहीं देखना आपको gate के base पे देखना है इसके अंदर roughly आपकी जो जाएगी वो रहेगी fluctuate बहुत कर रही है aerospace वालों के लिए 793 तो कहीं MA के लिए 378 production के लिए तो कुछ हैं EPA mechanical के लिए 845 बहुत है जाती है तो जैसा आप देख पार है फिर chemical engineering के लिए 600 cutoff, electrical engineering के लिए chemical department, department 725 cutoff, then इसके बाद artificial intelligence, अच्छा department है इसके अंदरी तीन branches eligible हैं 700-800 के बीच का cutoff है mechanical का काफी high रहते है 730 का cutoff रहेगा general का micro electronics के अंदर आप लोगों की जो रहेगी वो 700-800 की बीच में cutoff रहेगी, signal processing के अंदर 800 cutoff है, यह 2019 के basis में बता रहा हूँ last previous year के cutoffs के basis में बता रहा हूँ data, aerospace, competition data बहुत अच्छा department इसमें अप्लाए करें बिल्कुल यार, इसके अंदर जो cutoff रहेगा, वो 600-700 की बीच में cutoff, तो score कम भी है cutoff और ISE जैसे इंस्टिजूट में इसमें अप्लाए करना बहुत अच्छा रहेगा, nano science में 500 का cutoff रहेगा, earth science के अंदर 400-400 की बीच में cutoff रहेगा, communication के अंदर 750, electronics वाले अप्लाए कर सकते हैं, इसमें smart manufacturing, यह भी बहुत अच्छा department है, cutoff भी इसका बहुत है रहता है, जिससा आप देख पार है, mechanical का सबसे ज़्यादा cutoff है इसकंदर, तो roughly इसमें 500-600 रहता है, 700 भी रहता है, लेकि mechanical का 800 तक cutoff जाता है, तो हम next IIT जो हमारी है, वो है IIT कानपुर, कानपुर, इसका जो last जेट रहेगा, वो आपका 15th of April है, and मैं आपको सबके links नीचे description में दूँगा, direct आप apply करें, आपको कहीं धूनना नहीं है, Google कर सर्चनी करना, direct apply करेंगे, इसमें ध्यान रखने वाली बात है, इसमें 400 रुपीज फीज है, per department for general candidate, message, general candidate को reference मान कर ही चल रहा हूँ, EWS भी नहीं, सिर्फ general candidate, तो इसके अंदर जो आपका है, वो है जो पहला department है, इसका cut-off रहेगा, photo science and engineering 414, then nuclear engineering and technology 715, mechanical engineering 822 cut-off जाएगा, काफी highest cut-off है, material science में 631, material science engineering 544, industrial management में 683, environmental engineering management में ही नहीं है, electrical engineering के अंदर 817, art science में 489, computer science के अंदर 732, civil के अंदर 784, chemical में 562, biological science में 579 and aerospace के अंदर 737, तो यह तो होगा हम लोगा, IIT कानपर and then अब last हम discuss करेंगे, IIT भूबनेश्वर, IIT भूबनेश्वर के बारें discuss करते हैं, यह है IIT भूबनेश्वर, ठीक है तो इसके अंदर जो last date है, वो बहुत जल्द है, यार यह 5 April है, 5 April इसकी last date है, 5 April तो प्लीज अप्लाइ कर लेना, और इसमें 300 रुपीज fees है per department जिस भी department चाहिए, आप मकाने के अंदर design में जाना चाहते हैं, design की 300, thermal की 300, ऐसे हर डिपार्टमेंट की अलग-लग fees है, ठीक है, तो इसके अंदर climate science and technology की जो cut-off है, यह है general का cut-off यहाँ पर, धिहान देजे, यह general का cut-off है, फिर इसके electronics communication का 545, cut-off जाएगा, structure engineering का 575 cut-off जाएगा, power system engineering का 495, 500 का cut-off जाएगा, transportation engineering के अंदर 500 का cut-off जाएगा, material science के अंदर 460 से 470, mechanical design में 600 के around cut-off रहेगा, आप लोगगा thermal के अंदर 595 से 600, तो यही था, अगर आपको और भी कोई queries हैं, कुछ और पूछना है, या आप लोगगा कुछ और suggestions हैं कि मैं और भी आड़ करूँ, इस वीडियो के अंदर तो वही मुझे बताइएगा और कैसा आपको लगा वीडियो, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब पीजिए, वीडियो लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेर कीजिए कोई भी query को comment section mention कीजिए और हम लोगा टेलीग्राम पर भी चैनल मेना है जॉब सीकर के नाम से, उसको भी subscribe पर सकते है लिंक्स आपको सब description में मिल जाएंगे Thank you